तो आज उत्तराखंड में बैठकर हम प्रदेश के जो कचरा प्रबंधन को लेकर जो चर्चा कर रहे हैं, बड़ी गंभीर चर्चा। देखिए, मैं कुछ आंकड़ों के माध्यम से अपनी बात सामने रखना चाहूँगा। उत्तराखंड की जो अनुमानित जनसंख्या है लगभग सवा करोड़ के आसपास हम इस समय कहते हैं, चूँकि सेंसस तो 2011 के बाद नहीं हुआ है। तो एक बड़ा सरल तरीका इसको देखने का ये है कि एक आम देशवासी एक औसत में लगभग 300 ग्राम वेस्ट जो है रोज़ पैदा कर रहा है। तो एक अनुमानित आंकड़ा है, क्योंकि स्वयं भारत सरकार के भी एक रेंज की बात होती है, एक पर्टिकुलर एक डेटा पॉइंट नहीं दे सकते। तो अगर हम 300 ग्राम और सवा करोड़ की बात करें तो सीधी सीधी बातें निकलती है कि उत्तराखंड जैसे एक जटिल पर्वतीय राज्य में प्रतिदिन लगभग 40 लाख किलो वेस्ट जो है वो जनरेट हो रहा है। तो एक तो इस बात को समझने की ज़रूरत है। दूसरी बात ये, एक मोटी मोटी तस्वीर राज्य में ये है कि यहाँ पर वेस्ट मैनेजमेंट का आ, आ, हम जनरलाइज करके इस बात को बोल रहे हैं कि कोई एग्जिस्टिंग सिस्टम नहीं है। और जब आप उत्तराखंड की बात करते हैं या किसी भी टूरिस्ट स्टेट की बात करते हैं तो बड़ा महत्वपूर्ण बन जाता है कि जो जो पर्यटकों के द्वारा पैदा होने वाला जो कचरा है उसके बारे में भी हम बात करें, उस उस व्यवस्था को भी लेकर के चिंतन मनन करें, और उससे भी कहीं ज़्यादा हमारा जो सिस्टम है अपना, उस सिस्टम को हम टूरिस्ट इनफ्लो के वेस्ट से लिंक करें। तो अभी तक यहाँ पर उस किस्म का डिस्कोर्स, उस किस्म का सिस्टम इन चीज़ों के लिए भी नहीं बन पाया है। तो ये एक ओवरव्यू जो है उत्तराखंड राज्य का इस समय सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को लेकर के मैंने आपके साथ शेयर किया। मैं अगर अपनी बात को समराइज़ करूं तो जैसा मैंने कहा, सेग्रीगेशन जो है, जो बिल्कुल बुनियादी चीज़ है, वो अभी तक उत्तराखंड राज्य में पूर्णतः स्थापित नहीं हो पाया है। हमारे निश्चित तौर पर कुछ छोटे शहर हैं जो कि एक बेहतर प्रदर्शन कर रहे हैं, समाज के साथ में भी उनकी सहभागिता बेहतर है, सिस्टम के तौर पर भी बेहतर है। मैं एक उदाहरण के साथ में मुनि की रेती का मैं जिक्र करना चाहूँगा, जो कि ऋषिकेश से लगती हुई एक छोटी सी एक नगर पंचायत, नगर पालिका है। तो वो हर साल के स्वच्छ सर्वेक्षण में भी उनका जो परफॉर्मेंस रहता है वो काफ़ी बेहतर रहता है। लेकिन निश्चित तौर पर वेस्ट मैनेजमेंट जो है और हर वर्ष जो है, हर टूरिस्ट सीज़न के साथ में समस्या जो है ये और विकराल रूप लेती जा रही है।
उत्तराखंड एक हिल स्टेट भी है और एक प्लेन स्टेट भी है। तो हमारे यहाँ पे चौदह, तेरह ज़िले हैं हमारी स्टेट में, थर्टीन डिस्ट्रिक्ट्स। तो उसमें जो हमारे मैदानी ज़िले हैं, जैसे देहरादून ज़िला हो गया, हरिद्वार हो गया, नैनीताल ज़िले का अधिकांश भाग हो गया और उधम सिंह नगर, तो ये हमारे, और बाकी फिर हमारे नौ जो हैं वो हमारे हिल डिस्ट्रिक्ट्स हैं। तो प्लास्टिक तो अगर हम पहाड़ की बात करें तो प्लास्टिक का एक ही रास्ता है कि प्लास्टिक सिर्फ पहाड़ पर ऊपर चढ़ता है, प्लास्टिक नीचे जो है वो बहुत कम मात्रा में आता है। निश्चित तौर पर हमारी कुछ अर्बन लोकल बॉडीज़ हैं जो कि अच्छा काम कर रही हैं, वहाँ पर सरकार के माध्यम से कॉम्पैक्टर्स भी दिए गए हैं। तो आ, हमारे कुछ अर्बन लोकल बॉडीज़ जो है कुछ अपना रेवेन्यू भी अर्न कर रहे हैं सेग्रीगेशन के माध्यम से, लेकिन सेग्रीगेशन और ट्रांसपोर्टेशन के माध्यम से, क्योंकि प्लास्टिक नीचे आता है। लेकिन जो बड़ी तस्वीर है in the big picture, plastic का जो दिशा है वो ऊपर ही जा रहा है। और दुर्भाग्यवश बहुत सारी ऐसी खबरें आती हैं कि जो नदी है, गंगा नदी है, या उसकी जो ट्रिब्यूटरीज़ हैं वहाँ पर ही जो है प्लास्टिक वो वहाँ पर डंप कर दिया जाता है। आज भी हमारी कई अर्बन लोकल बॉडीज़ में ये सिस्टम नहीं बन पाया और चूँकि सेग्रीगेट नहीं होता है वेस्ट का, तो चाहे वो प्लास्टिक है जिसको आप, जिसके आप रिसोर्स रिकवरी भी कर सकते हैं, लेकिन वो प्लास्टिक भी जो है अन्य किस्म के प्लास्टिक में वो मिक्स हो जाता है। तो जब इस तरीके से वो मिक्स हो रहा है तो आप उसको ना तो सेग्रीगेट कर पा रहे हैं, ना आप उसको निकाल पा रहे हैं, ना आप उसको रिसाइकल कर पा रहे हैं। तो वो, और अगर आप कर भी रहे हैं तो उतना ज़्यादा नहीं कर पा रहे हैं जिस स्तर तक वो किया जा सकता है। और मैदान में भी कमोबेश यही स्थिति है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि जहाँ पर पहाड़ों में हमारी खूब सारी नदियाँ हैं, नदियों के माध्यम से जो है बहुत सारा प्लास्टिक नीचे आता है। जहाँ तक मैदानी क्षेत्रों की बात है तो वो दाएँ बाएँ इधर उधर पड़ा रहता है, चाहे वो हमारे सॉइल को पोल्यूट करता है। और अगर हम कई जो हमारे जो शहर भी हैं वहाँ से भी नदियाँ जाती हैं, सभी नदियाँ अंततः अथवा बड़ी नदियों में ही जाकर के मिलती हैं, गंगा में आकर के मिलती हैं, अन्य जगहों पर जाकर मिलती हैं। और अल्टीमेटली जो हमारा ओशन पोल्यूशन है तो वहीं पर ही जाकर के प्लास्टिक हो रहा है। तो चाहे वो हमारे सॉइल को पोल्यूट कर रही हैं, चाहे हमारी वो बर्निंग के माध्यम से उनका निस्तारण किया जा रहा है, या उनका एक बड़ा रेकलेस तरीके से डिस्पोजल हो रहा है। तो ये एक overall scenario plastic waste management का इस समय उत्तराखंड राज्य में है। वैसे तो ऑफकोर्स प्लास्टिक तो एक ग्लोबल इश्यू है, ये खाली उत्तराखंड की बात ही नहीं है, लेकिन हमारे, हमारा कम से कम ये जो टॉपिक है आज हम उत्तराखंड को लेकर चर्चा कर रहे हैं। और आपने सिक्किम का उदाहरण दिया, तो सिक्किम के साथ में मैं जोड़ना चाहूँगा कि कुछ समय पहले सिक्किम ने जो छोटी पानी की बोतलें आती हैं उन्होंने उन्हें बैन कर दिया था। इसी तरीके से उनसे इंस्पायर होते हुए असम की स्टेट गवर्नमेंट ने भी जो है छोटी बोतलों को बैन किया है। तो इस तरीके के उदाहरणों से उत्तराखंड राज्य को भी सीख लेने की आवश्यकता है, वहाँ से इंस्पायर होने की भी आवश्यकता है। और निश्चित तौर पर जब कोई भी राज्य सरकार एक इतना बड़ा कदम लेती है तो उसमें उसका जो ट्रांजिशन होता है उसमें डेफिनेटली कोई ना कोई प्रॉब्लम्स भी आती हैं, चैलेंजेस भी आते हैं। और ये तो एक बड़ा नेचुरल फिनोमिना है कि आप कोई भी डिसीजन लेंगे, हम अगर अपने छोटे लेवल पर भी करते हैं तो उसके कोई ना कोई लर्निंग्स होती हैं, चैलेंजेस होती हैं, इश्यूज होते हैं, तो आप उनको आयरन आउट करते हुए आगे बढ़ते हैं और बेहतरी की तरफ बढ़ते हैं। तो इस तरीके के एग्जाम्पल्स को जो बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं अन्य हिमालयन राज्यों की, उस उसको लेकर के उत्तराखंड स्टेट को भी उसको फॉलो करना चाहिए, उसका अनुसरण करना चाहिए। तो उन बेस्ट प्रैक्टिसेस को देखते हुए हम अपने लोकल लैंडस्केप में किस चीज़ को अडेप्ट और एडॉप्ट कर सकते हैं, उस पर काम करने की आवश्यकता है। एक बड़ा जो जो डेवलपमेंट सेक्टर है उसमें बार बार सरकार, समाज और बाज़ार के इस ट्राइमवरेट की बात होती है, इस तिगड़ी की बात होती है। तो जैसा मैंने पहले भी कहा कि किस तरीके के साथ में सरकार, समाज और और बाज़ार और समाज में फिर टूरिस्ट भी आता है, हम टूरिस्ट का किस तरीके से सेंसिटाइजेशन कर सकते हैं। मेरा अपना अनुभव जो है, जो जीवन का भी अनुभव और जो थोड़ा बहुत हमने प्लास्टिक वेस्ट में भी काम किया है, मेरी अपनी सीख और लर्निंग ये है कि हम जब भी, भी कोई सिस्टम बनाते हैं, लोग उस सिस्टम को अधिकांश फॉलो करते हैं। ऐसा नहीं है कि लोग उसको फॉलो नहीं करते या लोग फॉलो नहीं करते हैं। जो वास्ट मेजॉरिटी होती है, 70-80% लोग उसको फॉलो करते हैं, प्रोवाइडेड हमारा जो सिस्टम हो वो एक ईमानदार सिस्टम है, वो एक फंक्शनल सिस्टम है, वो सिस्टम जो प्रॉमिस करता है उसको डिलीवर करता है, वो सिस्टम एक डेली सिस्टम है। ऐसा नहीं है, इरेटिक नहीं है कि आज सिस्टम चल रहा है, तीन दिन चला और फिर चार दिन बंद हो गया, क्योंकि फिर ट्रस्ट जो है वो लूज़ हो जाता है। तो इस तरीके के सिस्टम्स की आवश्यकता है, अवेयरनेस की आवश्यकता है, लेकिन अवेयरनेस से कहीं ज़्यादा, क्योंकि ये भी मैं खामी देखता हूँ कि कई बार क्या है कि हमारी जो सरकारें हैं, हमारी अथॉरिटीज़ हैं, वो अवेयरनेस पर तो बहुत ज़ोर देती हैं, लेकिन awareness only for the sake of awareness without having a system in place is actually a meaningless exercise. तो आपको जहाँ अवेयरनेस करनी है, आपको लोगों को सेंसिटाइज भी करना है, लेकिन उसी के साथ में जब तक वो सिस्टम नहीं होगा जो कि उस अवेयरनेस को, उस उस बिहेवियर चेंज को, क्योंकि अवेयरनेस का पर्पस भी है कि हमारा कोई बिहेवियर चेंज हो, तो उसकी जो आधारशिला है वो सिस्टम ही है। तो सिस्टम बनाना पड़ेगा, जैसा मैंने कहा हिमालयन रीजन में और पूरे देश में हमारे सामने ऐसे बहुत सारे अनुभव हैं, एक्सपीरियंसेस हैं, जिससे उत्तराखंड को सीख लेने की आवश्यकता है।